हाँ जी नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं होप करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि मैं आज ब्लॉग किस चीज़ के रिगार्डिंग डाल रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर लाइक एज एज कोई भी है, मैं था या कोई भी बंदा है, एज अ सिक्योरिटी गार्ड सोच लेके आएगा तो बंदा सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड तक रह जाएगा। तो अगर हम एज कुछ करने के लिए, कुछ हासिल करने के लिए दुबई में आए सिक्योरिटी फील्ड में, तो यार हम कहाँ तक सक्सेस हो सकते हैं, हमारा फ्यूचर कहाँ तक हो सकता है, हमारा कितना फ्यूचर ब्राइट हो सकता है, आगे हम कहाँ तक जा सकते हैं as a security guard base पे आने से। ठीक है, वीडियो प्रॉपर देखना, मैं आपको कॉपी पेन से समझाऊंगा, ठीक है, लिख के बताऊंगा सारा, आप कौन सी कैसे कौन सी स्टेज पे चढ़ सकते हो, वहाँ हमें किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, कितना एक्सपीरियंस चाहिए होता है, तो मैं सब कुछ बताऊंगा। वीडियो एंड तक वॉच करना और वीडियो यार अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और जो बंदे अपने चैनल पे नए आए हैं चैनल को यार सब्सक्राइब कर दियो और बेल आइकन भी यार दबा दियो, और वीडियो कैसे लगी यार कमेंट में ज़रूर बता देना। आज फिर अंदर चलें, आपको बताता हूँ क्या स्टेजेस होते हैं सिक्योरिटी गार्ड की, अगर सिक्योरिटी गार्ड हम आए तो किस लेवल तक जा सकते हैं। आज फिर सी मैंने सारा प्लेटफॉर्म ऑलरेडी बना के रखा हुआ है। यहाँ पे ऐसा लगा है ना, ये सीरा लाइसेंस रिक्वायर्ड है, मैं आपको पहले बता दूं, ठीक है। आप कौन सी स्टेज तक जा सकते हो एज अगर आप सिक्योरिटी गार्ड आते हो। सबसे पहले सिक्योरिटी गार्ड, आपका वीज़ा लगा, आप दुबई में आए, मैं दुबई की बात करूंगा। अगर दुबई में अगर आप ऐसे हटा दो, पी लगा दो यहाँ पे, फिर पी एस बी डी बन जाएगा। अगर आप अबू धाबी में आते हो, ऐसे मैंने इसलिए लगाया सिक्योरिटी इंडस्ट्री रेगुलेटरी एजेंसी, यहाँ पे लाइसेंस लेना पड़ता है। यहाँ पे एज ए सिक्योरिटी गार्ड आने से आपको कम से कम छः महीने का एक्सपीरियंस लेना पड़ता है। छः महीने से क्या होगा, आपको अच्छे से पता लग जाएगा सिक्योरिटी गार्ड की मेन ड्यूटी क्या है, मेन रोल क्या है सिक्योरिटी गार्ड का, ठीक है। आप जैसे सिक्योरिटी गार्ड का काम करते हो, उसके बाद बात आती है आपके स्किल्ड पे। मैं हर बार कहता हूं जब भी आप आओ तो कोई ना कोई स्किल्ड जरूर लेके आओ। मेरे हर व्लॉग में ये चीज मेंशन होगी, जब भी आपने आना है आपके पास कोई ना कोई स्किल्ड जरूर होना चाहिए अगर आप दुबई में सक्सेस होना चाहते हो, ठीक है। इसके बाद आपके पास पांच ऑप्शंस आती हैं अगर एज अ सिक्योरिटी गार्ड आते हो। मैं बताता हूं। सबसे पहले आ गया पेट्रोलिंग गार्ड। पेट्रोलिंग गार्ड जो कार चलाते हैं बंदे, ठीक है, पेट्रोलिंग करते हैं कार से, हर जगह घूमते हैं आउटर एरिया में, ठीक है। पर पेट्रोलिंग गार्ड के लिए सीरा लाइसेंस के साथ साथ आपका ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। जब बंदा कोई बंदा कहता है यार चलो मैंने ड्राइविंग लाइसेंस दुबई का लेना, तो अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस आपने बनवा लिया, आपके पास है, आप कंपनी के कैम्बोस को या अपने सुपरवाइजर को बोल सकते हो मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है, तो आपको पेट्रोलिंग गार्ड की ड्यूटी मिल जाएगी। Patrolling guard, as a patrolling guard आप ड्यूटी करते हो, सीरा आपका होगा, सीरा सिक्योरिटी गार्ड का वीजा लगा होगा, ड्यूटी आप पेट्रोलिंग गार्ड की करोगे। इसमें सैलरी इंक्रीज होगी आपकी अप्रोक्स 300 नियर अबाउट। दूसरा ऑप्शन होता है यार आपके पास एडमिन या operation clerk, both are same, senior junior का थोड़ा बहुत फर्क होता है, वो डिपेंड करता है। अगर आपके पास स्किल्स थोड़े कम है आप एडमिन हो, अगर थोड़े ज्यादा है ऑपरेशन क्लर्क हो, पर ज्यादा मायने रखता है स्किल्स के साथ साथ आपके एक्सपीरियंस पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपकी सैलरी होती है सिक्योरिटी गार्ड के बतौर अप्रोक्स 200 इंक्रीज होती है, 200 सैलरी या 250 या 100, डिपेंड करता है कंपनी पे। उसके बाद आता है आपका, अगर आपकी सिक्योरिटी गार्ड में परफॉर्मेंस अच्छी है, ठीक है, आप एज अ आगे सिक्योरिटी सुपरवाइजर लाइन में जाना चाहते हो या इसी फील्ड में आगे जाना चाहते हो, या आप में एक स्ट्रेंथ है मैन पावर को लाइक बरकरार रखने की, ठीक है, आप हैंडल कर सकते हो सिचुएशन को, आप कस्टमर को फेस कर सकते हो, और सेकंड जो विजिटर है उनको फेस कर सकते हो, ठीक है, आप अच्छे से टैकल कर रहे हो काम। अगला ऑप्शन आता है तीन नंबर टीम लीडर का। टीम लीडर जो टीम को लीड करेगा, आपके अंडर 10 या 15 या 5 4 लोकेशन के हिसाब से आपको सिक्योरिटी गार्ड्स दिए होंगे, आप टीम लीडर होंगे उसके, उनकी जो भी है जवाबदारी वो आपको देनी पड़ेगी। इसमें सैलरी सिक्योरिटी गार्ड के बतौर सिर्फ 100 दिरहम्स प्लस होती है, 100 दिरहम ज्यादा होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है सिक्योरिटी गार्ड के बाद सीसीटीवी ऑपरेटर, ठीक है जी, ये 4 नंबर पे ऑप्शन है सीसीटीवी ऑपरेटर। अगर आप लाइक एज सीसीटीवी ऑपरेटर काम करना चाहते हो, अगर आपके पास सीसीटीवी ऑपरेटर का एक्सपीरियंस है तो आपके पास ऑप्शन है, आप सीरा सिक्योरिटी गार्ड का लाइसेंस लेने के बाद आप सीसीटीवी ऑपरेटर का लाइसेंस ले सकते हो, बट आफ्टर 2 ईयर। जैसे ही अगर आप कंपनी में आए हो, आप सिक्योरिटी गार्ड का लाइसेंस लेने से पहले, ध्यान रखना, पूरी बात सुनना ध्यान से, सिक्योरिटी गार्ड का लाइसेंस लेने से पहले आप कंपनी को बोलते हो I have experience with CCTV operator, मेरे पास सीसीटीवी ऑपरेटर का लाइसेंस है, मैंने काम किया हुआ है, ये रहा मेरा सर्टिफिकेट सीसीटीवी ऑपरेटर का इंडिया में, ठीक है। तो कंपनी आपको लाइसेंस बनवा के देगी इसका सीसीटीवी ऑपरेटर का, तो आप कैमरा सीसीटीवी ऑपरेटर में काम करोगे, ठीक है। इसकी सैलरी सिक्योरिटी गार्ड के मुकाबले 200 प्लस होती है, 200 प्लस होती है सिक्योरिटी गार्ड के मुकाबले, ठीक है। उसके बाद लास्ट ऑप्शन होता है आपका फिफ्थ नंबर लाइफ गार्ड। आप जब भी एज अ सिक्योरिटी गार्ड आओ, तो अभी सीरा लाइसेंस ना बनाओ। सीरा लाइसेंस से पहले आप ऑन द स्पॉट कह सकते हो कि मेरे को लाइफ गार्ड होता है, तैराक नहीं होते जैसे यार, स्विमर होते हैं, जो बंदे पानी में स्विमिंग वगैरह करते हो, ट्रेंड होते हैं, वो लाइफ गार्ड्स होते हैं, ठीक है। तो आप कंपनी को बोल सकते हो कि I have experience as a life guard in this country, या जिनके पास पहले एक्सपीरियंस हो ऑलरेडी, तो आप कंपनी को बोल के आप सीरा की जगह सिक्योरिटी लाइसेंस बनवा सकते हो, सीरा का लाइफ गार्ड लाइसेंस बनवा सकते हो। हर एक का सिक्योरिटी गार्ड का लाइसेंस डिफरेंट होगा, इसमें जरूरत नहीं है, इसमें जरूरत नहीं है। पेट्रोलिंग गार्ड में सिक्योरिटी सीरा लाइसेंस सिक्योरिटी गार्ड का होने के साथ साथ ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए। सीसीटीवी ऑपरेटर में आपका सीसीटीवी ऑपरेटर सीरा लाइसेंस चाहिए, एक ही लाइसेंस होता है, जैसे सिक्योरिटी गार्ड का नहीं चाहिए, इसका चाहिए सिर्फ। लाइफ गार्ड में आपका सीरा लाइफ गार्ड लाइसेंस चाहिए। अभी इसको छोड़ सकते हैं आप, क्योंकि इसमें आपको एक्सपीरियंस नहीं होगा, जस्ट आप एक ही फील्ड में हो, इसलिए मैं इसको काउंट नहीं कर रहा, ठीक है। सीसीटीवी का अगर आप एक्सपीरियंस ले लेते हो तीन साल का, चार साल का, मिनिमम तीन साल का, तीन साल से चार साल का एक्सपीरियंस आपको लेना पड़ता है। आप पेट्रोलिंग गार्ड का ले रहे हो, एडमिन का ले रहे हो, टीम लीडर का ले रहे हो, या सीसीटीवी ऑपरेटर का। सबसे पहले मैं इसको हाईलाइट करूंगा टीम लीडर को, ठीक है। इसका तीन से चार साल बाद एक्सपीरियंस लेने के बाद आप आ जाते हो सुपरवाइजर में। यहां पे आपकी जो सैलरी है अप्रोक्स 500 प्लस होगी सिक्योरिटी गार्ड के मुकाबले। लाइक अगर इस फील्ड में हो तो आपकी 200 से 300 इंक्रीज हो जाएगी सैलरी। ये डिपेंड करता है, कुछ मतलब लाइक सिक्योरिटी कंपनीज पर्सनली खुद हायर कर लेती हैं, ठीक है, उनकी सैलरी ये अभी 600 से 700 प्लस हो जाती है। कुछ ऐसे है एज पर सुपरवाइजर उनकी जो सैलरी होती है, अगर सिक्योरिटी गार्ड की 2200 है, 2500, मैं 2500 लगाऊंगा, 2500 सिक्योरिटी गार्ड की सैलरी है, तो सुपरवाइजर की 3000 अराउंड होगी, मतलब लाइक 2800 भी हो सकती है, 3500 भी हो सकती है, ठीक है। तो मैं 3000 लगा रहा हूं, 3000 सैलरी होगी। तो एज अ सिक्योरिटी सुपरवाइजर में आपको मिनिमम फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस लेना पड़ता है। फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस लेने के बाद वो डिपेंड करता है, अगर आप यहां पे आपके पास, मैं फिर से स्किल की बात आ रही है, अगर यहां पे आपके पास अच्छे स्किल्ड हैं, आप एडमिन का भी काम कर सकते हो, आप कोऑर्डिनेटर भी हो, या आपने पहले लाइक टीम लीडर का भी काम किया हुआ है, तो आपके पास आप क्लाइंट को भी फेस कर सकते हो, आप कस्टमर को भी फेस कर सकते हो, ठीक है। ऑटोमेटिकली इसमें कैपेबिलिटीज आ जाती हैं।
आपके पास आगे दो ऑप्शन है, या ये वाले या ये वाला। इसमें क्या है, operation in charge. Operation in charge वो होते हैं लाइक जो डायरेक्ट क्लाइंट को डील करते हैं, क्योंकि हर जगह तो देखो सिक्योरिटी एक सिक्योरिटी कंपनी का ओनर जाएगा नहीं, तो उन्होंने अलग अलग जगह पे ऑपरेशन इंचार्ज रखे होते हैं जो इस लोकेशन को डील करते हैं, वहाँ के क्लाइंट्स को डील करते हैं, वो ऑपरेशन इंचार्ज होते हैं, ठीक है। वो आप यहाँ का जब यहाँ का जब आप एक्सपीरियंस लोगे उसके बाद ये आता है क्राइटेरिया ऑपरेशन इंचार्ज। नंबर दो आता है कैंप बॉस। कैंप बॉस और कैंप जहाँ पे आप रहते हो वहाँ का डिपेंड करता है आपके एक्सपीरियंस पे। या आप कैंप बॉस, वैसे मैं इसको यहाँ पे भी लिख सकता था एडमिन के नीचे, या यहाँ पे भी सिक्योरिटी गार्ड के नीचे भी आप ले सकते हो। कैंप बॉस के लिए जरूरत नहीं है आपको सुपरवाइजर का लाइसेंस लेने की, जरूरी नहीं है। पर लेकिन इससे ये है, मैंने यहाँ पे मेरे लिखने का मतलब यही है कि आपको अच्छे से एक्सपीरियंस हो जाए, क्योंकि इसके लिए भी बहुत स्किल चाहिए। ये नहीं है कोई बंदा हर कोई एक या दो साल में नहीं बनता, इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन किया है इसको, ठीक है। ऑपरेशन इंचार्ज के लिए भी सुपरवाइजर का लाइसेंस होना जरूरी तो नहीं है, बट लेकिन अगर आप इसके बाद इस लाइन को चूज करोगे तो आपके लिए इजी हो जाएगा। एक तो आपके पास लाइसेंस होगा, सेकंड थिंग इज आपके पास एक्सपीरियंस भी काउंट हो जाएगा, आपके पास स्किल्ड भी आ जाएंगे, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे काउंट किया है। एचआर मैनेजमेंट में आप जा सकते हो, ह्यूमन रिसोर्सेज जो सैलरीज वगैरह बनाते हैं, मैनेजमेंट बैक एंड मैनेजमेंट में आप जॉब कर सकते हो अगर आपके पास अच्छे स्किल्ड हैं, ठीक है, तो ये आप कर सकते हो। आपके लिए आपको सिक्योरिटी सुपरवाइजर के लाइसेंस की जरूरत नहीं है इन तीनों में, बट लेकिन एज पर एक्सपीरियंस मैंने यहां मेंशन किया, ठीक है। एज ए सुपरवाइजर वीजे के बाद, sorry as a supervisor licence के बाद ये तीनों ये आपके ऑप्शन है। यहां पे जो आपकी सैलरी है, अगर आप ऑपरेशन इंचार्ज हो, सिक्योरिटी सुपरवाइजर में अगर आपकी थ्री थाउजेंड सैलरी थी, ऑपरेशन इंचार्ज में आपकी सैलरी थर्टी फाइव हंड्रेड इंक्रीज हो जाती, थर्टी फाइव हंड्रेड प्लस चले जाएगी। किसी की फोर थाउजेंड है, हमारी कंपनी में एक दो ऐसे एम्प्लॉयज हैं ऑपरेशन इंचार्ज है जिनकी सैलरी फोर्टी फाइव हंड्रेड प्लस है। कैम्बोस की थर्टी फाइव हंड्रेड अराउंड हो जाती है। एचआर मैनेजमेंट में ये डिपेंड करता है डेजिग्नेशन पे, किसी की थर्टी फाइव हंड्रेड या किसी की थ्री थाउजेंड भी है, ठीक है। यहाँ का एक्सपीरियंस लेने के बाद अप्रोक्स अराउंड फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस लेने के बाद आपके पास एक ऑप्शन है मेन सिक्योरिटी मैनेजर का। ये रेड कलर का सिंबल बना होता है, मैंने अपने कंपनी के जो सिक्योरिटी मैनेजर है हमारे, मैंने उनका लाइसेंस देखा था, ठीक है। तो इसके लिए भी <laughs> यहाँ पे सीरा कार्ड चाहिए, सीरा का सिक्योरिटी मैनेजर का लाइसेंस होना चाहिए, तब आपकी पोस्ट जो है सिक्योरिटी मैनेजर होगी।
अगर आपने सिक्योरिटी मैनेजर का लाइसेंस ले लिया, आप अपनी कंपनी खोल सकते हो, आप किसी कंपनी में सिक्योरिटी मैनेजर की जॉब कर सकते हो, क्योंकि हर जगह यहाँ पे ओनर को रबाब बोलते हैं, और रबाब हर जगह जाएगा नहीं जो कंपनी का ओनर होगा, ठीक है। वो कई बार हो सकता है जो ओनर है उसने सिक्योरिटी मैनेजर का लाइसेंस लिया हो, इसलिए वो ओनर बनाओ। मतलब आपके पास पूरी अप्रूवल है, आप डायरेक्ट क्लाइंट से, डायरेक्ट पेट्रोलिंग गार्ड से, एडमिन से, टीम लीडर से, सीसीटीवी ऑपरेटर से या लाइफ गार्ड से, किसी से भी आप या इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ये सारे बंदे सिक्योरिटी मैनेजर के अंडर होंगे। सुपरवाइजर जितने भी होंगे सुपरवाइजर कंपनी में, सारे सिक्योरिटी मैनेजर के अंडर होंगे। सबसे लास्ट पोस्ट जो आती है वो सिक्योरिटी मैनेजर की है, जिसकी सैलरी अराउंड फाइव थाउज़ेंड प्लस होती है। मतलब यहाँ पे कोई ऐसे भी हैं जो टेन थाउज़ेंड प्लस भी ले रहे हैं, पर मिनिमम सैलरी जो है five to six thousand plus होती है। तो इसके अलावा मेरे को नहीं लगता यार कोई मैंने पॉइंट छोड़ा होगा, ठीक है। लाइफ गार्ड का मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि लाइफ गार्ड का क्या है, एक ही जगह है, इन्होंने तो अब देखो जैसे बोलते हैं ना हिंदी में गोताखोरी करनी है, ठीक है ना, <laughs> तो स्विमिंग वगैरह करनी है, और जगह ये जा नहीं सकते, इनका अलग फील्ड हो गया एक। इनकी सैलरी जो होती है वो सिक्योरिटी गार्ड के मुकाबले सौ प्लस भी हो सकती है या सौ माइनस भी हो सकती है, डिपेंड करता है कंपनी पे, ठीक है। तो बाकियों की सैलरी मैंने आपको बता दी हुई है, सुपरवाइजर है, ये ऑप्शन है, और उसके बाद सिक्योरिटी मैनेजर है। इसके बाद आप अपनी कंपनी खोल सकते हो ट्रेड लाइसेंस लेके दुबई में, या आप कहीं भी जा सकते हो। और एक बात, ये जो मैंने आपको क्राइटेरिया बताया है सारा सिक्योरिटी सीरा का, अगर आपके पास सिक्योरिटी मैनेजर का लाइसेंस है, आप सीरा का, आप पीएसबीडी में जा नहीं सकते। पीएसबीडी के लिए आपको पीएसबीडी का अलग से लाइसेंस लेना पड़ेगा। आप ये काम अबू धाबी में नहीं कर सकते सीरा वाले। अबू धाबी वाले काम दुबई में नहीं कर सकते because due to licence, licence की वजह से। यहां पे सीरा चलता है और अबू धाबी में पीएसबीडी चलेगा। आ जाओ।
तो ये था सारा क्राइटेरिया। इसके अलावा आई थिंक सो कोई ऐसी कोई ऐसी डेजिग्नेशन या कुछ ऐसा नहीं होगा जो मैंने ना बताया हो। अगर आपके मन में है या मैं कुछ भूल गया हूँ तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं कोशिश करूँगा उसको डिस्क्राइब कर सकूँ कमेंट के ज़रिए, ठीक है जी। सो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दियो, कमेंट कर दियो, चैनल सब्सक्राइब कर दियो। Now take care, stay blessed, रब रखा, बाय बाय। यार रात के टाइम वीडियो बनाना बहुत मुश्किल होता है, ऑन ड्यूटी होता हूँ, ऑन ड्यूटी के टाइम ना वीडियो बनाना बहुत डिफिकल्ट है। सो, अपना प्यार देते रहा करो। Now take care, bye bye.